Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज की इस वीडियो का मकसद बहुत सारे लोगों का एक बहुत ही छोटा सा कॉमन सा डाउट क्लियर करना है। अब फ्रेंड्स देखिए, आज के टाइम पे बहुत सारी bike liquid cooled engine system के साथ आते हैं और इस तरह के Bike के engine को ठंडा करने के लिए Coolant का यूज़ किया जाता है। साथ ही यहाँ पे radiator होता है और सबसे ज़रूरी यहाँ पे radiator fan का भी यूज़ किया जाता है। और ये जो डाउट है वो बेसिकली radiator Fan को लेकर ही है। अक्सर लोग मुझे मेल करते हैं या वीडियोस में कमेंट करते हैं और सबसे ज़्यादा तो इंस्टाग्राम में मैसेज करके यही पूछते हैं कि जब वो अपने liquid cooled engine वाले Bike को लगातार 10 किलोमीटर, 15 किलोमीटर या उससे ज़्यादा चलाते हैं या फिर आधा घंटा से ज़्यादा चलाते हैं, तब भी उनके Bike का जो radiator Fan है वो ऑन नहीं होता है। तो क्या Bike का जो cooling system है वो सही से काम नहीं कर रहा है? क्या radiator Fan में कोई दिक्कत है? और सबसे ज़रूरी radiator Fan कब ऑन होता है, कब ऑफ होता है और radiator Fan का जो वर्किंग है वो किस चीज़ के ऊपर में डिपेंड करता है, तो इसी के बारे में आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं। वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। अब फ्रेंड देखिए, बेसिकली अगर हम लोग liquid cooled engine वाले Bike के वर्किंग की cooling system की बात करें तो यहाँ पर यह होता है कि जब engine गर्म होने लगता है, टेम्परेचर बढ़ने लगता है, तो उस टाइम पर जो Coolant है वो engine के अराउंड सर्कुलेट होने लगता है और जो Coolant है वो engine का जो भी एक्सेसिव हीट है, जो गर्मी है, जो बढ़ा हुआ टेम्परेचर है उसे एब्जॉर्ब कर लेता है। इस तरह से जो Coolant है वो गर्म हो जाता है, engine ठंडा होने लगता है और उसके बाद ये गर्म जो Coolant है वो ठंडा होने के लिए चला जाता है radiator में। इसके बाद radiator में जो गर्म Coolant है वो ठंडा होता है, वापस से जो Coolant engine में जाता है वहां पर सर्कुलेट होता है, engine के एक्सेसिव हीट को एब्जॉर्ब करता है, गर्म होता है, वापस से ठंडा होने के लिए चला जाता है radiator में और ये जो सर्कुलेशन है वो लगातार चलते रहता है, ये साइकिल चलते रहता है। इस तरह से engine ठंडा होते रहता है। अब देखिए जो radiator Fan है उसका रोल कहाँ पे आता है। जैसे ही engine का टेम्परेचर 90 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा हो जाता है तो ये radiator Fan ऑटोमेटिकली ऑन हो जाता है, चालू हो जाता है। कुछ ऐसे Bike है जहां पे 100 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा होने पे engine का टेम्परेचर ये radiator Fan ऑन होता है और कुछ Bike में 80 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा होने पे ऑन हो जाता है। लेकिन ऑन एन एवरेज बात करें तो 90-95 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा engine का टेम्परेचर हो गया तो radiator Fan ऑन हो जाता है। अब देखिए जैसे ही radiator Fan ये ऑन हो जाता है तो वो ये करता है कि जो हवा है, जो एयर है, उसे ब्लो करने लगता है radiator की तरफ। जिस तरह से हम घर में अपने सीलिंग फैन को ऑन करते हैं तो एयर ब्लो होने लगता है, हवा नीचे आने लगता है, उसी तरह से radiator Fan के ऑन होने पर क्या होता है कि हवा ब्लो होने लगता है radiator के अंदर में और radiator के अंदर में जो भी गर्म Coolant है वो radiator Fan के ऑन होने के वजह से ज़्यादा जल्दी जल्दी ठंडा होने लगता है।
फिर ये ठंडा Coolant फिर से engine में जाता है, वहाँ पे हीट को एब्जॉर्ब करता है, ठंडा होने के लिए वापस radiator में आ जाता है और radiator और radiator fan मिलके इसे जल्दी से ठंडा कर देता है। तो ये साइकिल तब तक चलते रहता है जब तक कि जो engine का टेम्परेचर है वो 90 डिग्री या 80 डिग्री से कम नहीं हो जाता है। जैसे ही टेम्परेचर कम हो जाता है तो radiator fan है वो बंद हो जाता है, ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है और फिर सिर्फ radiator engine का जो Coolant है उसे ठंडा करने के काम आता है। तो ये साइकिल इस तरह से लगातार हमेशा चलते रहता है। तो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि 10-15 किलोमीटर लगातार Bike चलाने से या आधा घंटा एक घंटा लगातार Bike चलाने से जो radiator fan है वो ऑन नहीं होता है। engine का टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ जाने पे ही ये ऑन होता है और इस तरह से जो सिस्टम है वो काम करता है। अब फ्रेंड्स देखिए, इस तरह का डाउट और क्यूरीज तो बहुत सारे लोगों को होता ही है। इसके लिए रिसेंटली मैंने गेट क्लियर ऐप के साथ पार्टनरशिप किया है। इस ऐप में आपको मेरे अलावा india के टॉप मोस्ट ऑटोमेटिक एक्सपर्ट मिल जाएंगे और इस ऐप के जरिए आप मुझे और बाकी के एक्सपर्ट्स को ऑडियो कॉल, वीडियो कॉल और चैट के लिए आसानी से बुक कर सकते हो। बुक करने के बाद बुकिंग सेक्शन में मीटिंग क्रिएट हो जाएगा जहां से आप ज्वाइन कर सकते हो और इसके बाद वन ऑन वन कन्वर्सेशन के थ्रू आपके जितने भी डाउट्स हैं वो मैं क्लियर करने वाला हूं। तो ऐप का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप इस ऐप को जरूर से डाउनलोड कर ले। तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.